प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में कक्षा दस गणित का जो चैप्टर नंबर नाइन है आपके त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, तो इस चैप्टर के जो कंप्लीट आपके नोट्स हैं वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको देने वाला हूं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और वीडियो को शुरू करने से पहले आप सभी बच्चों से मेरी एक रिक्वेस्ट है, यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए ताकि कक्षा टेंथ से रिलेटेड कोई भी वीडियो आपके मिस ना हो। और इससे पहले मैंने सारे चैप्टर हैं आपके मैथमेटिक्स के वो अपलोड कर दिए हैं। अगर अभी तक आपने उन चैप्टर को नहीं देखा है तो उन सभी चैप्टर की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां जाकर आप ऑल चैप्टर है वो आराम से पढ़ सकते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम कक्षा दस गणित का जो चैप्टर नंबर नौ है आपके त्रिकोणमिति के कुछ अनुप्रयोग, तो इस चैप्टर की जो कंप्लीट Handwritten Notes हैं, आपके कलरफुल नोट्स हैं, उनकी मुंह दिखाई इस वीडियो के अंदर हम करने वाले हैं। तो वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और यहाँ पर देखिए साथ साथ में अगर आप इन नोट्स को लिखना चाहते हैं अपनी नोटबुक के अंदर तो लिख सकते हैं। अगर आप इन नोट्स को परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर जो कॉन्टैक्ट नंबर आपको दिए गए हैं इन नंबर से संपर्क करके हमारे द्वारा ये नोट्स हैं ये आप परचेज़ कर सकते हैं। ओके, और अगर अभी तक आपने टेलीग्राम ग्रुप और Whatsapp Group को ज्वाइन नहीं किया गया किया है तो टेलीग्राम और Whatsapp Group को भी ज़रूर ज्वाइन करें, उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब देखिए नोट्स के अंदर मैंने क्या क्या चीज़ें इंक्लूड करी हैं तो वो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले हम बेसिक को पढ़ेंगे, यानी सबसे पहले मैंने नोट्स के अंदर क्या चीज़ डाली है, आपके बेसिक को इंक्लूड किया है। अगर आपको बेसिक का पता है, अगर आप बेसिक को अच्छे से याद कर लेते हैं तो चैप्टर के अंदर जितने भी आपके एग्जाम्पल्स हैं, जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं वो आराम से आप सोल्व कर सकते हैं। ओके, अब देखिए नोट्स के अंदर मैंने बेसिक को इंक्लूड किया है और एक्सरसाइज जितनी भी आपकी एक्सरसाइज हैं और उन सभी एक्सरसाइज में जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं आपके बुक के वो सारे क्वेश्चंस भी मैंने इंक्लूड किए हैं और अच्छे तरीके से मैंने उनको समझाया है। और उसके बाद में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं वो सारे क्वेश्चन भी मैंने इंक्लूड किए हैं। तो कंप्लीट आपको ये देखना है। और यहाँ पर देखिए सबसे पहले आप देख सकते हैं त्रिकोणमिति, यानी जो ट्रिग्नोमेट्री है उसका यूज है वो किस में किया जाता है। तो सबसे पहले हम इसके बारे में जानेंगे। तो त्रिकोणमिति का जो प्रयोग है, त्रिकोणमिति का जो प्रयोग है वो हमारे आसपास के जीवन से जुड़ा हुआ है और यानी लाइफ से जुड़ा हुआ है। और त्रिकोणमिति की जो आवश्यकता है वो खगोलिकी में पृथ्वी से ग्रहों और तारों की जो दूरियां हैं वो परिकलित करने में होती थी। यानी त्रिकोणमिति की जो आवश्यकता है वो खगोलिकी में पृथ्वी से ग्रहों और तारों की जो डिस्टेंस है, दूरियां हैं, वो ज्ञात करने में होती थी। और त्रिकोणमिति का प्रयोग है वो भूगोल और नौचालन मानचित्र बनाने और देशांतर और अक्षांश के सापेक्ष एक वस्त, एक दीप की स्थिति ज्ञात करने में की जाती है। और यहाँ पर जो नोट लिखा हुआ है ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर भी बताया गया है कि त्रिकोणमिति का उपयोग है वो किसमें होता है। तो वास्तविक माप के बिना त्रिकोणमिति का प्रयोग है वो विभिन्न वस्तुओं की ऊंचाइयाँ और दूरियाँ ज्ञात करने में किया जाता है। ओके, अब देखिए पहले हम बात करेंगे, सबसे पहले हम बात करेंगे दृष्टि रेखा की, यानी दृष्टि रेखा क्या होती है। तो दृष्टि रेखा की जो डेफिनेशन है, इसका जो डायग्राम है किस प्रकार से, ताकि वो आगे आपके क्वेश्चन के अंदर आपको किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम ना हो। तो दृष्टि रेखा क्या है कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं, कि जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो हमारी आंख और वस्तु को जोड़ने वाली रेखा को हम क्या कहते हैं, दृष्टि रेखा कहते हैं। यहाँ पर ये डायग्राम देख सकते हैं, P यहाँ पर क्या है, वस्तु है प्यारे बच्चों, और यहाँ पर O क्या है, आंख, और ये आपके क्षितिज रेखा है और ये आपकी दृष्टि रेखा है। यानी O और P तक जो रेखा है, जो रेखा बन रही है उसको हम क्या कह रहे हैं, दृष्टि रेखा कह रहे हैं। यानी आंख है वो बिंदु O पर है और वस्तु की जो स्थिति है वो क्या है, P है। तो OP है वो क्या कहलाएगी प्यारे बच्चों, दृष्टि रेखा कहलाएगी। ओके, और उसके बाद में हम बात करें पूरक कोण की, तो पूरक कोण किसे कहते हैं कि जब दो कोणों का योग, जब दो कोणों को योग, जब दो कोणों का योग 90 डिग्री हो, 90 डिग्री हो, तो हम उसे क्या कहते हैं, पूरक कोण कहते हैं। यानी दो कोणों को जब हम ऐड करेंगे, अगर उनका जो एडिशन है, जो उनका योगफल है अगर 90 आ रहा है तो हम उसको हम क्या कह सकते हैं, पूरक कोण कह सकते हैं। उसके बाद में देखिए इंपॉर्टेंट है आपके उन्नयन कोण और अवनमन कोण, इसके बारे में भी प्रत्येक क्वेश्चन के अंदर बात होगी, चर्चा होगी। तो उन्नयन कोण किसे कहते हैं कि जब कोई वस्तु आंख के, जब कोई वस्तु आंख से ऊपर हो, जब कोई वस्तु आंख से ऊपर हो तो दृष्टि रेखा क्षितिज के साथ जो कोण बनता है उसे हम क्या कहते हैं, उन्नयन कोण कहते हैं। कि जब कोई वस्तु आंख से ऊपर हो तो दृष्टि रेखा क्षितिज के साथ जो कोण बनाएगी उसको हम क्या कहेंगे, उन्नयन कोण कहेंगे। ओके, और दूसरा है आपके अवनमन कोण। अवनमन कोण किसे कहते हैं कि जब कोई वस्तु आंख से नीचे हो, कि जब कोई वस्तु आंख से नीचे हो तो दृष्टि रेखा क्षितिज के साथ जो कोण बनाती है उसे हम क्या कहते हैं, अवनमन कोण कहते हैं। तो ये आपके अवनमन कोण की परिभाषा है। उसके बाद में देखिए क्वेश्चन को सोल्व करने का जो तरीका है वो किस प्रकार से रहेगा, किस प्रोसेस से हम क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखिए विशेष के अंदर पहला जो पॉइंट है वो है कि सर्वप्रथम प्रश्न को ध्यानपूर्वक पढ़ने के पश्चात चित्र बनाकर समकोण त्रिभुज का निर्माण करते हैं। इस चैप्टर के अंदर, इस प्रश्नावली के अंदर सभी प्रश्नों के अंदर जो त्रिभुज बनेगा प्यारे बच्चों वो समकोण त्रिभुज बनेगा, राइट ट्रायंगल बनेगा। ओके, और दूसरा जो पॉइंट है वो क्या है कि समकोण त्रिभुज में ज्ञात कोण के त्रिकोणमितीय अनुपातों sine theta, cos theta, tan theta आदि को ज्ञात भुजा के पदों में व्यक्त करते हैं। ओके, तीसरा काम है आपकी कि इसमें मतलब दूसरा जो पॉइंट है इसका मतलब क्या है कि हमें जो समकोण त्रिभुज है उसमें तीन भुजा होती है आपके लंब, आधार और कर्ण। इसमें हम वही चीज़ लेंगे, एक तो जो चीज़ हमें फाइंड करनी है, जो चीज़ें हमें ज्ञात करनी है, और एक जो चीज़ हमें दे रखी है, उन दो चीज़ों का ही मतलब इस चैप्टर के अंदर हम रखने वाले हैं। तीसरा पॉइंट है कि चित्र में स्पष्ट है कि ओ का P के सापेक्ष उन्नयन कोण बराबर P का O के सापेक्ष अवनमन कोण। यहाँ पर प्यारे बच्चों डायग्राम आप देख सकते हैं, ए बी सी ये त्रिभुज है और यहाँ पर बी कोण है ये आपके 90 डिग्री का है। और यहाँ पर हम बात करें तो देखिए थीटा के सम्मुख जो भुजा होती है वो क्या होती है, लंब होती है। और लंब का दूसरा नाम आपके प्यारे बच्चों ऊंचाई है और कर्ण का दूसरा जो नाम है वो लंब है, सॉरी लंबाई है। और यहाँ पर आधार का, आधार के कई सारे नाम हैं, दूरी भी कह सकते हैं, पाद बिंदु भी कह सकते हैं, चौड़ाई भी कह सकते हैं। उसके बाद में देखिए प्यारे बच्चों नोट्स के अंदर मैंने जितने भी आपके एक्सरसाइज है, इसमें केवल एक एक्सरसाइज है 9.1। ओके, इसके अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चंस मैंने इंक्लूड किए हैं और बहुत ही अच्छे से आपको समझा रखा है। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन आप देख सकते हैं, सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोरी पर चढ़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमि पर सीधे लंबे खंबे के शिखर से बंधा हुआ है। यदि भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो तो खंबे की जो हाइट है, जो ऊंचाई है, वो हमें ज्ञात करनी है, यानी पोल की हाइट हमें फाइंड करनी है। तो इसका सॉल्यूशन है वो आप देख सकते हैं, ये आपके डायग्राम है और इसका कंप्लीट जो सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, इसकी जो हाइट है, खंबे की जो ऊंचाई है वो 10 मीटर आएगी। ओके, इसका स्क्रीनशॉट अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। और उसके बाद में देखिए दूसरा जो क्वेश्चन है वो आपको क्या दिया गया है कि आंधी आने से एक पेड़ टूट जाता है और टूटा हुआ भाग इस तरह मुड़ जाता है कि पेड़ का शिखर जमीन को छूने लगता है और इसके साथ 30 डिग्री का कोण बनाता है। पेड़ के पाद बिंदु की दूरी जहां पेड़ का शिखर जमीन को छूता है 8 मीटर दे रखी है। पेड़ की ऊंचाई है, जो हाइट है वो हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका कंप्लीट जो सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, इसकी जो हाइट है वो आठ रूट तीन मीटर आएगी और इसका स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। तीसरा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, एक ठेकेदार बच्चों को खेलने के लिए एक पार्क में दो फिसलन पट्टी लगाना चाहती है। एक तो पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए है और एक पाँच वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए है। तो पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए वह एक ऐसी फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जिसका शिखर एक पॉइंट पाँच मीटर की ऊंचाई पर हो और भूमि के साथ तीस डिग्री के कोण पर झुका हुआ हो, जबकि इससे अधिक उम्र के बच्चों के लिए तीन मीटर की ऊंचाई पर एक अधिक ढाल की फिसलन पट्टी लगाना चाहती है जो भूमि के साथ 60 डिग्री का कोण बनाती है। प्रत्येक स्थिति में फिसलन पट्टी की जो लंबाई है, जो लेंथ है, वो क्या होनी चाहिए। तो पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों के लिए आप देख सकते हैं लंबाई तीन मीटर आएगी और पाँच वर्ष से अधिक उम्र के बच्चों के लिए जो लेंथ है, जो लंबाई है वो दो अंडरूट तीन मीटर आएगी। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर फोर का सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। भूमि के एक बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से जो मीनार के पाद बिंदु से 30 मीटर की दूरी पर है, मीनार के शिखर का जो उन्नयन कोण है वो 30 डिग्री है। मीनार की ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है, तो मीनार की ऊंचाई आप देख सकते हैं दस अंडरूट तीन मीटर आएगी। उसके बाद में पांचवा क्वेश्चन है, भूमि से 60 मीटर की ऊंचाई पर एक पतंग उड़ रही है। पतंग में लगी डोरी को अस्थायी रूप से भूमि के एक बिंदु से बांध दिया गया है। भूमि के साथ डोरी का जो झुकाव है वो 60 डिग्री है। यह मानकर कि डोरी में कोई ढील नहीं है। डोरी की लंबाई हमें ज्ञात करनी है, तो डोरी की लंबाई मेरे बच्चों कितनी आएगी, चालीस रूट तीन मीटर आएगी। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके, एक पॉइंट पाँच मीटर लंबा एक लड़का 30 मीटर ऊंचे भवन से कुछ दूरी पर खड़ा है। जब वह ऊंचे भवन की ओर जाता है तब उसकी आंख से भवन के शिखर का जो उन्नयन कोण है वो 30 डिग्री से 60 डिग्री हो जाता है। बताइए कि वह भवन की ओर कितनी दूरी तक चलकर गया। तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आप देख सकते हैं विद डायग्राम। और सातवां क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, भूमि के एक बिंदु से एक 20 मीटर ऊंचे भवन के शिखर पर लगी एक संचार मीनार के तल और शिखर के उन्नयन कोण है 45 डिग्री और 60 डिग्री। मीनार की ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है, तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। आठवां प्रश्न, एक पेडिस्टल के शिखर पर एक एक पॉइंट छः मीटर ऊंची मूर्ति लगी हुई है। भूमि के एक बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है और उसी बिंदु से पेडिस्टल के शिखर का उन्नयन कोण 45 डिग्री है। पेडेस्टल की ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है, तो इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। और यह आपके क्वेश्चन नंबर नाइन का सॉल्यूशन है कि एक मीनार के पाद बिंदु से एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण 30 डिग्री है और भवन के पाद बिंदु से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है। यदि मीनार 50 मीटर ऊंची हो तो भवन की ऊंचाई यहाँ पर सोलह सही दो बट्टे तीन मीटर आएगा। ओके, और ये पॉइंट के अंदर भी आप लिख सकते हैं। दसवां प्रश्न, एक 80 मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई वाले दो खंभे लगे हैं। इन दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से खंभों के शिखर के उन्नयन कोण 60 डिग्री और 30 डिग्री है। खंभों की ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है और खंभों से बिंदु की दूरी जो डिस्टेंस है वो हमें फाइंड करनी है। तो कंप्लीट सॉल्यूशन आप देख सकते हैं, बहुत ही शानदार नोट्स हैं। अगर आपने ये नोट्स अच्छे से तैयार कर लिए तो मैथमेटिक्स के अंदर 100 में से 100 नंबर लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करना है। और क्वेश्चन नंबर 11 आप देख सकते हैं, इसका भी कंप्लीट सॉल्यूशन यहाँ पर डाल रखा है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं। यह आपके क्वेश्चन नंबर 12 है, सात मीटर ऊंचे भवन के शिखर से एक केबल टावर के शिखर का उन्नयन कोण 60 डिग्री है, इसके पाद का अवनमन कोण 45 डिग्री है। टावर की जो ऊंचाई है वो हमें ज्ञात करनी है। और ये क्वेश्चन नंबर तेरह है, समुद्र तल से पिचहत्तर मीटर ऊंची लाइट हाउस के शिखर से देखने पर दो समुद्री जहाज है, उनके अवनमन कोण 30 डिग्री और 45 डिग्री है। यदि लाइट हाउस के एक ही और एक जहाज दूसरे जहाज के ठीक पीछे हो तो दो जहाजों के बीच की जो दूरी है, जो डिस्टेंस है, वो हमें ज्ञात करनी है। इसका कंप्लीट सॉल्यूशन आप देख सकते हैं। यह आपके क्वेश्चन नंबर 14 है जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
और आ सकता है आपके बोर्ड एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और ये आपके क्वेश्चन नंबर पंद्रह, एक सीधा राजमार्ग एक मीनार के आधार तक जाता है, पाद तक जाता है। मीनार के शिखर पर खड़ा एक आदमी एक कार को 30 डिग्री के अवनमन कोण पर देख रहा है, जो कि मीनार के आधार की ओर एक समान चाल से जाती है। छः सेकंड के बाद कार का अवनमन कोण है वो साठ डिग्री हो जाता है। इस बिंदु से मीनार के आधार तक पहुंचने में कार द्वारा लिया गया जो समय समय आपके तीन सेकंड आएगा। कंप्लीट सॉल्यूशन मेरे प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, अगर आपको ये नोट्स अच्छे लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के साथ शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करें और चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर लीजिए।